नमस्कार मेरें जैसेनी और आप देख रहे हैं बिजनोर एक्सपीज धामपुर में पोस्ट ओफिस के सामने गूगल बिल्डिंग में चल रहे आई सीटी के सेंटर संचालक दिलीप सिंग के खिलाफ आज उबजलाधी कारी विजावर्धन तोमर को एक शुकायती पत्र सौप कर कारवाही करने की मांगी है दरसल मामला अनुसुचे जाती के छातरों से जुड़ा हुआ है नितीश कुमार पुत्र श्याम सिंग निवासी बालमी की बस्ती ने बताया वहर रोज की भाती सेंटर पर कोचिंग करने के लिए जाता था तेही तारीक में उसके साथ दिलीव सिंग ने अभद भ्यवार वज्याती सुचक शब्द और कोचिंग से धक्का मार कर बाहर निकालने का आरोप लगाया है यह सारी घटना सिसी टीवी में कैद हुई है जिससे अनुसुचित जाती के लोगों में भारी रोजव्याप्त है इसी संदर्म में आज एक शिकायती पत्र मुख्यमंत्री उत्तर परदेश सरकार के नाम धामपूर उबजलाधीकारी विज़ावर्धन तोमर को सौप कर उचित कारवाही करने की मांगी है धामपूर से हमारे संबादाता दिनिश्कुमा प्रजापति के अरिप यह क्या नाम है अपका मेरा नाम सिधार्थ कुमार आदामपूर उब्जलाधी गारिक से सिकायत करना है क्या है पुरा मामपूर मैं आए सेटी पर पढ़ता हूं और मुझे पढ़ते तीन महीं तेन वह पर हो समझ में नहीं आरहा कोई कोई पुशन पूश्टा हूं तो मेर को रुखना पड़ेगा मैं वहाँ पर रुखा मैंने सर मैं जा सकता हूँ अब उन्हें नहीं आप नहीं जानेगे अगर आप जाओगे से तो ब्याली सजार रुपी की पैनल्टी हम आप पर लगा देंगे और मैं चाहता हूँ कि कंजिमर प्रोटक्शन एक्ट के जर्विये इनके उपर सक्त कारवाई की जाए और से अपने सर से कुछ प्रिशन पूछ लिए कि सर हमें किताबे कब मिलेगी क्योंकि मैं कोशल विखास का चात्र हूँ तो क्योंकि महां से कुछ किताबे और द्रेसे महां में से वित्रित हुई थी जिन में से उन्हों ने हमारे द्रेसे तो दी पर किताबे बापिस नहीं की हमें किया नाम है आपके सरकार मेरा सरकार नाम दिलीप जिंग है जो कि आइसे आइटी सेंटर चलाते हैं और उन्हों ने और मुझे कहकर कह दिया कि आप एक छोटी छोटे लोग को हम क्या किताबे देगे तुम कोई पढ़ने के लायक नहीं हो और मुझे धक्यमुक्य दी महां से स पिजनाओर की सभी ताजा ख़बरों से जड़ी रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सबस्क्राइब करें